जैसा कि दोस्तों प्रीवियस वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि माइक्रोस्कोप थ्री टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप, जिसे हम लाइट माइक्रोस्कोप भी कहते हैं। सेकंड है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप और थर्ड है स्कैनिंग प्रोब माइक्रोस्कोप। तो आइए आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लाइट माइक्रोस्कोप के बारे में। तो लाइट माइक्रोस्कोप क्या होता है और लाइट माइक्रोस्कोप कितने टाइप्स के होते हैं, इन सभी के बारे में हम आने वाले दिनों में डिटेल से जानेंगे। तो यदि हम बात करें लाइट माइक्रोस्कोप की, तो सबसे पहले लाइट माइक्रोस्कोप बनाने का जो श्रेय है वो जाता है ल्यूवेनहॉक को। Antonie van Leeuwenhoek, a Dutch lens maker, is known as microscope maker and also for his microscopic observation. तो यदि हम बात करें एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक की, तो ये एक डच वैज्ञानिक थे जिन्होंने लेंस के थ्रू माइक्रोस्कोप का निर्माण किया और इसके साथ साथ ही एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक माइक्रोस्कोपिक यानी कि सूक्ष्म जीवों की खोज के लिए भी जाने जाते हैं। Leeuwenhoek's microscope consist of a small spherical biconvex lens of short focal length which is mounted between two small metal plates. तो ल्यूवेनहॉक ने जो पहला अपना माइक्रोस्कोप बनाया वो बहुत ही छोटे गोल बाइकन्वेक्स लेंस के बने थे, जिसकी फोकल लेंथ यानी कि जो फोकस दूरी थी वो बहुत कम थी और इस लेंस को उन्होंने दो स्मॉल मेटल प्लेट के बीच में लगाया हुआ था, जैसा कि आप इमेज में अपने राइट साइड देख सकते हैं। तो ये ल्यूवेनहॉक द्वारा बनाया हुआ फर्स्ट लाइट माइक्रोस्कोप है। तो आपको बता दें कि ल्यूवेनहॉक ने जो माइक्रोस्कोप बनाया था उसका जो मैग्नीफिकेशन पावर था वो लगभग 50 टू 300 था, यानी कि वह किसी भी ऑब्जेक्ट को लगभग 50 से 300 गुना बड़ा दिखाता था। इसके अलावा उन्होंने अपने पूरे लाइफ में 500 से अधिक माइक्रोस्कोप का निर्माण किया। He was the first to observe an entire new microbial world, having described protozoa, bacteria, algae, yeast and other microbial organism. तो उन्होंने अपने बनाए हुए माइक्रोस्कोप से सबसे पहले जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं लगभग उन सभी का अध्ययन किया, जैसे कि प्रोटोजोआ, जीवाणु, एल्गी, कवक, कवक में जैसे कि बात करें हम ईस्ट की, तो इन सभी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का उन्होंने अध्ययन किया अपने बनाए हुए माइक्रोस्कोप से। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि ल्यूवेनहॉक के माइक्रोस्कोप से रिलेटेड कोई भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने वाले नहीं हैं, तो इसलिए हम इसे डिटेल से नहीं पढ़ेंगे। आने वाला जो टॉपिक है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम बात करते हैं लाइट माइक्रोस्कोप के अगले टाइप की, जो कि है Compound Microscope, या इसे हम कन्वेंशनल माइक्रोस्कोप भी कहते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन जरूर आएंगे। It was constructed by Robert Hooke in 1665 and is by far the most commonly used microscope. तो आपको बता दें कि रॉबर्ट हुक द्वारा बनाया गया यह अब तक का सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाला माइक्रोस्कोप है। The optical system of conventional microscope consist of two magnifying convex lens. The first one is ocular, which is also called eyepiece, and other is called objective lens, and hence the name compound microscope. तो आपको बता दें कि ये जो Compound Microscope है इसमें दो आवर्धक उत्तल लेंस लगे होते हैं। पहला है ओकुलर या फिर हम इसे आई पीस लेंस भी कहते हैं, जो कि नेत्र के पास होता है, और दूसरा है ऑब्जेक्टिव लेंस जो कि स्पेसिमेन के पास होता है जिसे हमें देखना है। तो इस प्रकार से देखें तो यह माइक्रोस्कोप दो तरह के लेंस से बना होता है, एक है ऑकुलर लेंस और दूसरा है ऑब्जेक्टिव लेंस। इसलिए इस लेंस का नाम पड़ा है compound microscope. First operational light microscope was constructed by Zacharias Janssen and Hans Jensen in 1590। तो पहला जो ऑपरेशनल लाइट माइक्रोस्कोप है इसे जकारिया जेंसन और हैंस जेंसन ने 1590 में बनाया था। Compound microscope is now routinely used for observing microbial cell. तो ये जो Compound Microscope है इसका उपयोग अब नियमित रूप से कोशिकाओं के अवलोकन के लिए किया जाता है। It gives a wider field of view, less distortion and less eye strain than the simple microscope. यह साधारण सूक्ष्मदर्शी की तुलना में देखने का एक व्यापक क्षेत्र, कम विकृति और कम आंखों का तनाव देता है। The modern compound microscope are also called bright field microscope which is consist of following parts. तो आपको बता दें कि जो मॉडर्न Compound Microscope है इसे हम Bright Field Microscope के नाम से भी जानते हैं। इस बात को आप याद रखिएगा, ये मत सोचिएगा कि Bright Field Microscope अलग होता है और Compound Microscope अलग होता है। तो Compound Microscope को ही Bright Field Microscope कहते हैं और इसके जो पार्ट हैं वो निम्नलिखित हैं। आइए सबके बारे में हम डिटेल से जानते हैं और आप राइट साइड Compound Microscope के फिगर को देख सकते हैं। तो Compound Microscope का जो पहला पार्ट है वो है base. It is a board heavy metal structure that support the microscope. तो यदि हम बात करें बेस की तो यह चौड़ा और भारी धातु का बना हुआ संरचना है जो कि माइक्रोस्कोप को सीधा रखने में सहायता करता है। आप नीचे फिगर में बेस को देख सकते हैं। चलते हैं सेकंड पार्ट की ओर। सेकंड पार्ट है reflecting mirror. Attached close to the base of microscope, this mirror reflect beam of natural light or, or light from an electrical lamp to object. तो जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं कि बेस के जस्ट पास ही आपको रिफ्लेक्टिंग मिरर देखने को मिलेगा। तो जैसा कि नाम से क्लियर है कि यह जो मिरर होता है यह लाइट को रिफ्लेक्ट करता है ऑब्जेक्ट के पास, और ये जो लाइट होती है या तो नेचुरल लाइट होती है या फिर इलेक्ट्रिकल लैम्प के द्वारा प्रोड्यूस होती है। चलते हैं माइक्रोस्कोप के थर्ड पार्ट की ओर जो कि है stage. It is a platform on which the specimen to be observe is placed. तो स्टेज एक प्रकार का प्लेटफॉर्म है जहां पर हम जो ऑब्जर्विंग ऑब्जेक्ट होते हैं यानी कि जो स्पेसिमेन है उसे रखते हैं।
At the centre of the stage is an aperture और और hole to direct the light to the specimen. तो स्टेज के सेंटर में आप देखेंगे तो आपको एक छोटा सा छिद्र दिखाई देगा, जिससे कि होकर जो लाइट है वो स्पेसिमेन पर पड़ती है। चलते हैं अगले पार्ट की ओर। अगला पार्ट है आयरिस डायफ्राम। तो आपको बता दें कि स्टेज के जस्ट नीचे आयरिस डायफ्राम पाया जाता है। This is made up of metal disc and is placed below the stage and above the mirror. It control the amount of light passing through the stage aperture. तो आयरिस डायफ्राम मेटल डिस्क का बना होता है और जैसा कि मैंने बताया था कि यह स्टेज के नीचे और मिरर के ऊपर पाया जाता है और इसका काम है जो लाइट है, लाइट के अमाउंट को कंट्रोल करना, यानी कि कितनी अमाउंट में लाइट स्टेज पर जाए वह उसके अनुसार अपने आप को कंट्रोल करता है। तो मैं आपको आयरिस डायफ्राम के फिगर को दिखा दे रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि आयरिस डायफ्राम इस तरह का होता है। आप लेफ्ट साइड देख सकते हैं और माइक्रोस्कोप में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्टेज के जस्ट नीचे लगा होता है। आयरिस डायफ्राम के जस्ट नीचे एक और संरचना पाई जाती है जिसे हम बोलते हैं कंडेंसर। तो ये कंडेंसर क्या करता है कि जो मिरर से लाइट आती है उस लाइट को फोकस करता है ऑब्जेक्ट के पास। तो आप इमेज में लेफ्ट साइड देख सकते हैं कंडेंसर लेंस कैसा होता है और राइट साइड आप देख सकते हैं कि माइक्रोस्कोप में कंडेंसर लेंस कहाँ लगा होता है। आइए चलते हैं माइक्रोस्कोप के अगले पार्ट की ओर। अगला पार्ट है आर्म। जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, it is a curve metallic handle that support the body tube. तो ये हल्का सा मुड़ा हुआ धातु की बनी संरचना होती है और इसी के थ्रू क्या कहते हैं कि हम माइक्रोस्कोप को पकड़कर उठाते हैं और आर्म के अपर पार्ट पर ही बॉडी ट्यूब लगी होती है। तो बॉडी ट्यूब क्या होता है इसके बारे में भी जानते हैं। तो अगला हमारा हेडिंग है body tube. It is a vertical tube that contain the optical system of the microscope. तो जैसा कि इमेज में आप देख सकते हैं कि यह एक वर्टिकल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें कि हमारे लेंस जुड़े होते हैं, यानी कि माइक्रोस्कोप का जो ऑप्टिकल सिस्टम होता है इसी में पाया जाता है। The ocular O R और eye piece lens system is located at the upper end of the body tube. तो इस बॉडी ट्यूब के ऊपर की ओर आप देखेंगे, यानी कि अपर रीजन की तरफ देखेंगे तो ऑकुलर लेंस पाया जाता है जिसे हम आई पीस भी कहते हैं। And other lens objective lens system is located at the lower end of the body tube on a saucer shaped disc called nose piece. वहीं आप देखेंगे कि बॉडी ट्यूब के निचले हिस्से में पाया जाता है ऑब्जेक्टिव लेंस, जो कि तस्तरी नुमा संरचना पे जुड़ा होता है, जिसे हम बोलते हैं nose piece. Usually there are three objective lens. First lower power which have 10x magnification power, and second high power which have 40x magnification power, and third objective lens is oil immersion which have 90x magnification power. तो जो नोज पीस है उस पर तीन तरह के लेंस पाए जाते हैं। तो जो सबसे कम पावर का होता है वो टेन एक्स होता है, उससे अधिक का होता है फोर्टी एक्स का, और सबसे अधिक होता है ऑयल इमर्सन जिसका होता है नाइन्टी एक्स मैग्नीफिकेशन पावर। वही हम बात करें ओकुलर लेंस के मैग्नीफिकेशन पावर की, तो इसका मैग्नीफिकेशन पावर होता है टेन एक्स। आइए चलते हैं माइक्रोस्कोप के अगले पार्ट की ओर, जो कि है focus knob. The image of the material being observe is always brought into focus, that means proper sharpness and clarity by two knob that control the distance between the object lens and the material being observe. तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो फोकस नोब होते हैं वो किसी भी ऑब्जेक्ट या फिर हम कह सकते हैं किसी भी स्पेसिमेन को शार्प और क्लियर देखने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो जो फोकस नोब होते हैं वो दो तरह के होते हैं, पहला है कोर्स फोकस नोब और दूसरा है fine focus knob. A coarse focus knob move the body tube long distance with few turn, that means movement is rather more and rapid. तो ये जो कोर्स फोकस नोब होता है ये बॉडी ट्यूब को मूव कराने के में यूज़ किया जाता है। मतलब इसके थ्रू हम क्या करते हैं, बॉडी ट्यूब को अप एंड डाउन करते हैं, जिससे कि हम आसानी से जो ऑब्जेक्ट है यानी कि जो स्पेसिमेन है उसके पास हम ऑब्जेक्टिव लेंस को ले जा सके या फिर हम उससे दूर ऑब्जेक्टिव लेंस को ले जा सके। यानी कि हम अप डाउन इसलिए करते हैं कि हम किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियरली देखने के लिए इसको अप डाउन करते हैं। Another knob is called fine focus knob. Move the body tube relatively short distance with the many turn, that means the movement is rather less and slow. तो जो दूसरा नोब है वो है फाइन फोकस नोब, और ये फाइन फोकस नोब बहुत शॉर्ट डिस्टेंस पे मूव करता है और इसको हम कई टर्न मूव कराते हैं तब थोड़ा बहुत मूवमेंट होता है। यानी कहने का मतलब अगर हम कोर्स फोकस नोब और फाइन फोकस नोब इन दोनों को कंपेयर करें तो कोर्स फोकस नोब कम मूवमेंट में अधिक अप डाउन करता है, जबकि फाइन एडजस्टमेंट नोब को अगर हम अधिक घुमाते हैं तो उसमें जो मूवमेंट होता है बॉडी ट्यूब में वो बहुत कम होता है। तो इन दोनों के द्वारा हम आसानी से किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियर और शार्प रूप से देख सकते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं Compound Microscope के रिजॉल्विंग पावर और मैग्नीफिकेशन पावर की। तो यहाँ पर बात आती है कि मैग्नीफिकेशन पावर क्या होता है, रिजॉल्विंग पावर क्या होता है। तो इस टॉपिक पर मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, मैग्नीफिकेशन पावर, रिजॉल्विंग पावर, आप वो वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपको क्लियर हो जाए कि मैग्नीफिकेशन पावर क्या होता है और रिजॉल्विंग पावर क्या होता है। और ये ऐसा टॉपिक है जो कि बार-बार माइक्रोस्कोप में आपको देखने को मिलेगा, तो आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए ताकि आपका मैग्नीफिकेशन पावर और रिजॉल्विंग पावर से जुड़ा हुआ जितना भी कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाए। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि कैसे हम Compound Microscope के थ्रू किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियर देखते हैं। तो सबसे पहले होता है सोर्स ऑफ लाइट, उसके बाद होता है कंडेंसर लेंस, फिर उसके बाद होता है स्पेसिमेन, फिर होता है ऑब्जेक्टिव लेंस और उसके बाद ऊपर की ओर होता है ओकुलर लेंस। तो जो लाइट रेज है वो सोर्स से चलकर कंडेंसर लेंस पे पड़ता है। कंडेंसर लेंस क्या करता है, लाइट को कंडेंस कर देता है, यानी कि फोकस कर देता है स्पेसिमेन पे। तो स्पेसिमेन से टकराने के बाद ये जो लाइट रेज है वो ऑब्जेक्टिव लेंस पर आती है। ऑब्जेक्टिव लेंस के बाद जो लाइट होती है वो ऑकुलर लेंस पे पहुंचती है, जिसके कारण हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। तो यहाँ पर मैग्नीफिकेशन को समझने के लिए आप इस इमेज को देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ए बी ऑब्जेक्ट है और ए बी से चलने वाली जो लाइट है वो ऑब्जेक्टिव लेंस से होते हुए आई पीस पे पहुँचती है। तो जब ये लाइट आई पीस से होते हुए हमारे आँखों पर पहुँचती है तो हमारी आँखों से एक वर्चुअल इमेज बनता है और ये जो वर्चुअल इमेज होता है वह स्पेसिमेन यानी कि ऑब्जेक्ट से कई गुना बड़ा बनता है। तो इस प्रकार जो लाइट माइक्रोस्कोप है इसमें बनने वाला इमेज जो होता है वो ब्राइट होता है और इसका बैकग्राउंड भी ब्राइट होता है, इसलिए इसे हम Bright Field Microscope भी कहते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा Bright Field Microscope से जुड़ा हुआ आज का वीडियो। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं BSc 1st Semester के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।